हेलो फ्रेंड्स, कुरकुरे तो हम सभी को पसंद आते हैं और बिना मेहनत के अगर कुरकुरे बन जाएं तो बात ही क्या। तो आज हम बनाएंगे घर के बेसिक मसालों से ये कुरकुरे, और वो भी दिवाली की बची हुई खील से। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी भर के खील ले ली है। उसको आप अच्छे से साफ़ कर लें, उसमें जो धान वगैरह या छिलका होता है ना, उसको अच्छे से निकाल लें। और अब हम खील को दो से तीन बार अच्छे से पानी से धो लेंगे। इससे क्या है, एक तो हमारी खील भी सॉफ्ट हो जाएगी और इसमें जो डस्ट वगैरह है वो भी अच्छे से साफ़ हो जाएगी। अगर आपके पास खील नहीं है तो आप उसकी जगह मुरमुरा भी ले सकते हैं। जब तक हमारी खील सॉफ्ट हो रही है, यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई में आधा कटोरी मूंगफली रोस्ट करने के लिए रख दी है। तो इस तरीके से लगातार चलाते हुए हमें हल्का सा सेकना है, जिस जब तक जब तक इसका ऊपर का छिलका ना निकलने लगे। तो अब हमारी मूंगफली भी ऑलमोस्ट सिक गई है। तो इसको भी अब हम एक प्लेट में किचन टॉवल पर निकाल लेते हैं और इसको रगड़ रगड़ के इसका ऊपर का छिलका अच्छे से निकाल देंगे। ये जो रेसिपी मैं आपको बताने वाली हूँ ये घर के बेसिक मसालों से और फटाफट से बनने वाली है, तो आप इसे कभी भी बना सकते हैं। अगर आपके पास खील नहीं हो तो आप उसकी जगह मुरमुरा यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए, इस तरीके से रगड़ के मैंने इसका मूंगफली का सारा छिलका निकाल दिया है और अब हम इसको छान लेंगे इस तरीके से। तो हमारी मूंगफली भी तैयार है। अब हम लेंगे एक जार और उसमें डालेंगे अपना मुरमुरा। साथ ही साथ अब हम इसमें जो मूंगफली सेकी थी वो डाल देंगे और अब हम इसमें डालेंगे एक उबला हुआ आलू। इस तरीके से तोड़कर आप आलू डाल दें। और अब हम उसमें डालेंगे बेसिक मसाले, तो आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे अमचूर पाउडर, थोड़ी सी डालेंगे हल्दी इस कलर के लिए, और आधा चम्मच भुना हुआ जीरा का पाउडर। इन सबको अच्छे से पीस लेंगे। और अब इसमें हम डालेंगे चार चम्मच पानी और थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे अपने टेस्ट के अनुसार और इसे एक बार और हल्का सा चला लेंगे जार में। अच्छे से मिक्स हो गया है हमारा डो। अब इसमें बाइंडिंग के लिए हम डालेंगे तीन से चार चम्मच चावल का आटा। जार में चावल का आटा इसलिए डाल रहे हैं जिसमें इसमें जो लगा हुआ है डो वो अच्छे से जार हमारा साफ़ हो जाएगा और डो भी इकट्ठा हो जाएगा। तो देखिए इस तरीके से चम्मच से आप चारों तरफ से घुमा लें। और अब हम इस डो को जो हमारा तैयार हुआ है इसको एक बाउल में निकाल लेंगे और अब हम इसको हाथों से अच्छे से इकट्ठा करके एक सॉफ्ट डो हमारा बनके तैयार हो गया है। और अब हम कोई भी पॉलीथीन या ये दूध वाली थैली, नमक वाली थैली, जो भी आपके पास हो उसमें इसको डो को भर लेंगे। इस तरीके से देखिए ये थोड़ा सा भर गया और इसी तरीके से रोल करके मैंने पूरा इसी में इकट्ठा भर लिया है। और अब हम इसको इस तरीके से दबा के मेहंदी की कोन की तरह होता है ना, बस वैसे हमें तैयार कर लेनी है अपनी कोन।
और अब हम इसको कर लेंगे कट। तो आपको जितने मोटे बनाने हो कुरकुरे उसके हिसाब से इसको पॉलीथीन को नीचे से कट कर लिया है। और अब हमारा हो गया है कढ़ाई में तेल गरम। तो देखिए गरम तेल में इस तरीके से दबाते हुए और कोई भी आप चाकू ले लें या फोक ले लें, उसकी मदद पीछे से इस तरीके से कट करते जाएंगे और हमारे फटाफट से टेस्टी चटपटे कुरकुरे बनके तैयार हो जाएंगे। तो देखिए इस तरीके से हमें सारे कुरकुरे इसी तरीके से डाल देने हैं कढ़ाई में और टच नहीं करना है जब तक कि वो नीचे से हल्के से ब्राउन ना हो जाएं। और इसी तरीके से उलट पुलट करते हुए मीडियम गैस पे हमें सारे कुरकुरे बना के तैयार कर लेना है। तो ये देखिए फर्स्ट बैच के हमारे कुरकुरे बन गए हैं और इसी तरीके से मैंने सेकंड बैच भी डाल दिया है कुरकुरे का और ये भी सिक्के तैयार हो गए हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी मेरी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। साथ ही साथ कमेंट्स करके बताइए कि आपको ये रेसिपी बनाने के बाद कैसी लगी। तो आप भी इसे एक बार ज़रूर बनाइए। इसे आप चटनी, सॉस किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। ये खाने में बेहद चटपटी और टेस्टी और साथ ही साथ क्रिस्पी है।